हेलो एवरीवन वेल्कम बैक तो माय यूट्यूब चैनल नियाजी स्टिचिंग और पेंटिंग सबसे पहले हम लीफ को पेंट करने के लिए कलर मिक्सिंग कर लेते हैं डार्क ग्रीन कलर और लेमन यलो कलर को मिक्स करके मैंने लाइट ग्रीन कलर बनाया है तो पहले हम लाइट ग्रीन से शेड डिंग डाल देते हैं अब हम इसी पर डार्क ग्रीन से शेडिंग डाल देंगे डार्क ग्रीन से ही हम पहले इसको शेड देंगे इसके बाद पहले वाइट ग्रीन से शेडिंग डालेंगे फिर उस पर डार्क ग्रीन से शेडिंग डालेंगे जड़ो टेंगे बालेंगे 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 अब हम इस पे वाइट से थोड़ा शेडिंग डालेंगे और फिर उसको मिक्स कर देंगे वाइट वाले प्रोसेस से ही हम लेमन यल्लू का भी शेडिंग डालेंगे और मिक्स कर देंगे तो बस जैसे उपर वाला पार्ट बना है वैसे ही नीचे वाला पार्ट भी बनेगा सेम कलर सेम प्रोसेस नो डिफरेंस मुष्जिजिजञे वालेंगे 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 प्रोसे नीचे विश्ण वालेंगे झाल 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 फ्लावर बनाने के लिए पहले हम मजेंटा से फील कर देंगे फिर डीप ब्रिलियंट परपल और वाइट से हम स्ट्रॉक बना लेंगे और फिर पेंट करेंगे झाल तो बस इसी मेथट से मैंने सारे फ्लावर को कंप्रीट कर दिया है अब इसके सेंटर में मैंने लाइट ग्रीन, डार्क ग्रीन, लेमन येलो और वाइट से डॉट डॉट दिया है अब हम ग्रासेस से अपने पेंटिंग को डिकोरेट कर देते हैं अब देते हैं यह फोल्डेड लीफ मैं नेक्स्ट वीडियो में दिखाओंगे इन्शाला इस वीडियो में थोड़ा मिस हो गया था तो मैं नेक्स्ट वीडियो में जलू दिखाओंगे नाव दू लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक यू